Daksh electrical engineering and civil service academy में आप लोगों का स्वागत है। और हम लोग जो यहाँ से आपके 29 अगस्त 2021 का जो है सो current affairs MCQ के फॉर्मेट में और साथ में प्रीवियस ईयर के जो कुछ क्वेश्चन हैं उसको भी आ, हम लोगों ने इसमें ऐड करते हैं। और आपको पता है कि हम लोग डेली बेसिस पे डिस्कस करते हैं, तो आप लोग अपना मार्क्स दीजिएगा। अगर जीरो से तीन सही हो रहा है तो आप लोग एक एवरेज स्टूडेंट हैं और आपको और ज़्यादा एफर्ट्स की ज़रूरत है। जीरो से फाइव अगर आपका सही हो रहा है तो आप समझिए कि आपका प्रिपरेशन ठीक ठाक चल रहा। लेकिन जीरो से अगर सेवन या एट आ रहा है तो समझिए कि आप एक बहुत अच्छे स्टूडेंट हैं और prelims में आपके क्वालिफाई होने के चांस बनते हैं। और यहाँ पे अगर आप कंटिन्यू एफर्ट लगाते हैं तो आपका जो है सो एग्जाम क्लियर हो सकता है, ठीक है। तो चलिए आप लोग कमेंट करके बताइए कि आप लोग कितना सही हो रहा है। और एक क्वेश्चन जो है सो UPSC और state PSC के लेवल का क्वेश्चन रहता है, ठीक है। तो हमारा पहला क्वेश्चन है कि डी दीपोर बिल के बारे में कौन सा सही है। अभी रिसेंटली क्या हुआ है कि ministry of the environment forest and climate change जो है सो आ, आपका जो है सो <clears throat> दीपोर बिल जो है सो असम में जो है सो आपका ये ब्रह्मपुत्रा रिवर है, यहाँ पे गुवाहाटी है, इसके आसपास एक वेटलैंड है, ठीक है। तो इसको जो है सो आपकी अभी रिसेंटली जो है सो दीपोर बिल में मछलियों को मारना सरकार ने बैन कर दिया है, क्योंकि यहाँ पे जो फिश की डाइवर्सिटी है वो घट रही है। और अभी सरकार अभी जो है सो ministry of environment forest and climate change ने जो इसको इको सेंसिटिव जोन घोषित कर दिया है, ठीक है। तो बहुत सारी चीज़ें अब एक्टिविटी रेगुलेटेड हो गई है। पहले अगर ये घोषित नहीं था तो इरेगुलेटेड था, अब रेगुलेटेड हो गई है और उसको कंजर्वेशन के लिए काम किया जाएगा, ठीक है। तो इसे इको सेंसिटिव जोन घोषित किया गया है, बिल्कुल यह सही है। यह असम राज्य में स्थित है, यह भी सही हम बता चुके हैं अभी आपको। यह एक प्रकार के जो है सो आपका वेटलैंड है, यह भी सही है। तो यहाँ पे आपके तीनों स्टेटमेंट सही है और यहाँ पे सी स्टेटमेंट आपका क्या है, सही हो जाता है, ठीक है। <clears throat> तो यहाँ पे आपके सी स्टेटमेंट सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन भी डीपर बिल से ही है आपका कि आपका यह किस घाटी में स्थित है, तो मानस घाटी में। देखिए यहाँ पे कंफ्यूज करने के लिए पूरा कोशिश किया गया है और ये UPSC के लेवल का टक्कर का क्वेश्चन है, तो आप लोग यहाँ इसको थोड़ा ध्यान से कीजिएगा। मानस घाटी भी असम में ही है, आपको पता है, ये भूटान से नदी निकलती है <clears throat> और मानस नेशनल पार्क किनारे इसके है और असम से होते हुए ये ब्रह्मपुत्रा मिल जाती है। बराक घाटी जो है सो बराक, देखिए बराक तो मणिपुर से निकलती है और बांग्लादेश में मिलती है, तो बराक घाटी तो होगा नहीं। ब्रह्मपुत्रा, अब देखिए मानस घाटी और ब्रह्मपुत्रा घाटी, लेकिन ब्रह्मपुत्रा घाटी में हम बताए आपको अभी कि ब्रह्मपुत्रा नदी किनारे यहाँ पे है, ये आपका गुवाहाटी हो गया, यहाँ पे ये गुवाहाटी है, उसी के बाद में आठ दस किलोमीटर दूरी पे है और उस में से कोई नहीं था, ऐसा तो होगा नहीं। तो यहाँ पे ऑप्शन सी बिल्कुल सही है, यहाँ पे आपका ऑप्शन सी सही हो जाता है। और आपका ये जो है सो आपका देखो ये ब्रह्मपुत्रा रिवर हो गया और ये जो है सो दीपोर बिल हो गया और एक गुवाहाटी हो गया, ठीक है। तो ये असम की राजधानी हो गई। और इधर क्या है आपका, इधर आपको पता है इस साइड जो है सो क्या है, मेघालय है। तो नेक्स्ट है कि भीमा कोरेगांव जो है सो आपका भीमा कोरेगांव के बारे में निम्नलिखित में कौन सा सही है। तो भीमा कोरेगांव जो है सो आपका यह युद्ध जो है आपको आ, जो है सो पेशवा जो है, पेशवा बाजीराव टू और इंग्लिश आर्मी के बीच में हुआ था। तो इंग्लिश आर्मी में महार जाति जिसको चमार या राम कहा जाता है, ये लोग थे। और पेशवा इनको अछूत समझते थे और अपने यहाँ रखते नहीं थे किसी काम में और सैनिक में भी नहीं रखते थे। लेकिन जब युद्ध हुआ था तो ये हार गए, पेशवा को इन्होंने हरा दिया। तो उसके बाद से अंबेडकर विजिट करने गए थे और वह जो है सो युद्ध और लड़ाई ऐसा कहा जाए तो पेशवा और अंग्रेजों के बीच की अंतिम लड़ाई थी। उसके बाद जो है सो मराठा स्टेट खत्म हो जाता है और अंग्रेज का पूरा कैप्चर हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है सो पेशवा बाजीराव टू हैं और यह जो है सो महार कम्युनिटी के लिए महाराष्ट्र में बहुत ही जो है सो एक सौभाग्यशाली प्लेस है और जो है सो बहुत सारे लोग जाते हैं। तो उसी के जब बरसी मनाना था, मतलब सौ साल जब हो गया था, तो उस टाइम पे जो है सो पिछले के पिछले साल क्लैशेस हुए थे, उसमें कुछ लोगों को जेल भी हुआ है। तो उसी से रिलेटेड एक क्वेश्चन बना है और एक अच्छा क्वेश्चन है। दलित सेना ने जो है सो यहाँ पे यह जो है सो दलित आर्मी ने जो है सो आपका ब्रिटिश आर्मी यहाँ होना चाहिए, प्रिंटिंग मिस्टेक है। तो यहाँ पे जो है दलित सेना ने ब्रिटिश आर्मी को क्या किया, हराया था। तो दलित सेना ने ब्रिटिश आर्मी को हराया था, यह सही है। पेशवा बाजीराव टू थे, तीसरा नहीं थे, इसलिए यह गलत हो जाता है। इसे उच्च जाति के खिलाफ निचली जाति के जीत के रूप में देखा गया था, यह भी सही है आपका। तो वन और थ्री यहाँ पे क्या हो जाता है आपका, वन और थ्री यहाँ पे सही हो जाता है। क्या सही हो जाता है, वन और थ्री आपका यहाँ पे सही हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अगर हम लोग बढ़ते हैं तो which of the following is correct about the Bhima Koregaon. अब देखिए फिर से वही क्वेश्चन बना हुआ है कि जो है सो आपका ये भीमा कोरेगांव ब्रिटिश और मराठा शासक के बीच में अंतिम लड़ाई थी, यह बात अभी हम आपसे बता चुकी है, बिल्कुल सही है। यह नागपुर जिले में स्थित है, बिल्कुल गलत है। यह जो है सो नागपुर में नहीं है, मेरे ख्याल से ये महाराष्ट्र के आपका भीमा कोरेगांव जगह का नाम है। डिस्ट्रिक्ट आप लोग बताइए कौन सा है कमेंट करके। यह युद्ध यह युद्ध मराठा की जीत हुई थी, इस युद्ध में मराठा की जीत नहीं हुई थी, इसमें से और उपरोक्त में से कोई नहीं है। तो इसमें से आपका जो है सो ऑप्शन ए जो है सो क्या है, सही हो जाता है। यहाँ पे ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। तो आपका जो है सो यहाँ पे है कि व्हाट बोलते हैं कि what is the date of the Bhima Koregaon battle. Bhima Koregaon battle का डेट क्या है, तो आपका एक जनवरी 1818 और 2018 में इसका बरसी मनाया गया 100 साल, ठीक है। तो अब एक जनवरी 1818 इसका क्या है कि जो है सो डेट है जिस दिन यह लड़ाई हुई थी, और जो है सो आपका यहाँ पे एक जनवरी 1818 है। बोलता है कि जंबो ब्लैक होल्स के बारे में निम्नलिखित में कौन सा सही है। रिसेंटली जो इंडियन साइंटिस्ट ने रिसर्च किया है कि जो है सो अपने इंडियन गैलेक्सी के बाहर एक और गैलेक्सी है, उसके बाहर जो है सो आपका दो गैलेक्सी, एक N G C seven seven three three और दूसरा है कि N G C seven seven three four, दोनों जो है सो मर्ज हो रहे हैं। मतलब अब जाहिर सी बात है गैलेक्सी में ब्लैक होल भी होते हैं, तो ब्लैक होल का मर्ज हो रहा है, ठीक है। तो इसी से रिलेटेड एक क्वेश्चन है कि merging of the two galaxy, तो सही है, यह गैलेक्सी है, ग्लेशियर हो गया, ये ग्लेशियर नहीं है गैलेक्सी है।
बोलता है कि the name of the galaxy are seven seven three three and the seven seven three four, यह भी सही है। यह घटना पृथ्वी के सबसे निकट हो रही है, अगर ऐसा होता तो पृथ्वी अब तक खत्म हो गया होता, उसमें समा गया होता, इसलिए तीसरा होगा नहीं। तो जब तीसरा नहीं होगा तो ये तीनों ऑप्शन गलत हो जाएंगे, यहाँ पे बी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो यहाँ पे बी आपका यहाँ पे ऑप्शन जो है सो आ, बी सही है। कौन सा सही है, वन और से, आ, क्या है इसमें, आ, तीसरा है नहीं, तो आपका जो है सो आ, वो, आ, हाँ वन और टू जो है सो ऑप्शन बी यहाँ पे सही है, ठीक है। ऑप्शन बी यहाँ पे क्या है आपका सही है, यहाँ पे ये गलत है, ऑप्शन बी सही है, वो गलत आंसर लग गया यहाँ पे, ठीक है। बोलता है कि भारत के जियो के बारे में लिखने से कौन सा सही है, भारत में जियो के बारे में से कौन सा सही है, तो आपका जो है सो आपका <clears throat> जी ias जो है सो जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया जो है सो ऐड किया है 577 नई प्रजाति को, ठीक है। तो यह सही है और अभी रिसेंट न्यूज में भी था। और बोलता है कि जो है सो आपका एनिमल डिस्कवरी 2020 जीएसआई द्वारा प्रकाशित किया जाता है, यह भी सही है। और जीएसआई जो है सो मिनिस्ट्री ऑफ माइंस के अंदर में आता है, यह गलत है, मिनिस्ट्री ऑफ माइंस के अंदर में नहीं आता है, ministry of the environment forest and climate change के अंदर में आता है, ठीक है। तो तीसरा गलत हो गया, तो तीसरा जब गलत हो जाएगा आपका तो जाहिर सी बात है ऑप्शन यहाँ ए क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, तो ऑप्शन ए यहाँ पे सही है। उसके बाद में बोलता है कि इन बोलता है कि in the cities of our country, बोलता है कि which among the following atmospheric gases are normally consider as a calculating the value of the air quality index में किसको किसको लिया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है सो आपका देखा जाए अगर तो आप देखिए जो है सो कार्बन डाइऑक्साइड को नहीं लिया जाता है, पहला चीज़ तो ये है। तो कार्बन डाइऑक्साइड एक गया तो एक गया तो ये तीनों चले जाएंगे और ऑटोमेटिकली जो है सो दो तीन चार आ जाएगा। तो आपका कार्बन मोनोऑक्साइड हो गया, नाइट्रोजन हो गया, ठीक है, और सल्फर डाइऑक्साइड हो गया, ठीक है। मीथेन को भी नहीं लिया जाता है क्या, क्योंकि ये उनकी परसेंटेज उतनी नहीं है जितनी इनकी है और ज़्यादा हार्मफुल ये है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका जो है सो दो तीन और चार बिल्कुल सही है, कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन जो है सो यहाँ पे नहीं है। और वैसे भी जब एक को एलिमिनेट कर देंगे तो ऑटोमेटिकली आपका सारा चीज़ एलिमिनेट हो जाएगा। With reference to the economic history medieval India the term बोलता है कि अग्रहाटा रेफर्स टू the जो है सो ये किससे रिलेटेड है, ठीक है। तो एक तरह से कहा जाए तो एक तरह से ये जो है सो वे बोलता है कि water wheel use in the irrigation system Agrahata जो है सो आप मेडिवल इंडिया में जब पढ़ते हैं तो आपको ये मिलता है अग्रहाटा जो है सो सिंचाई से जल चक्र से रिलेटेड है यह, ठीक है। उसके बाद recently for the first time our country which of the following state has declare the particular बोलता है कि बटरफ्लाई स्टेट, तो अब यह जो है सो आपका महाराष्ट्र स्टेट है, ठीक है। तो यह कौन सा स्टेट है, तो यह महाराष्ट्र स्टेट है, यह जो है सो महाराष्ट्र स्टेट है। आ, बोलता है कि which of the following correct about the I S I S K के बारे में जो है सो रिसेंटली जो है सो I S I S जो है सो के एक इस्लामिक संगठन है, जो आतंकवादी संगठन है और इस्लाम को प्रचार और उस धर्म के युद्ध के लिए फेमस है। और अभी जो है सो तालिबान पे अटैक किया है, क्योंकि तालिबान जो है सो आतंकवादी गतिविधियों को कम करने में लगा हुआ है और अफगानिस्तान में पीस स्टेबलाइज स्टेबलाइज करने की कोशिश कर रहा है, तो ये जाकर वहाँ पे अटैक कर दिए। It is a terrorist group है, बिल्कुल सही है। The main aim of this I S I S K is to spread the jihad, बिल्कुल सही है। Recent human bomber attack the Kabul airport, ये भी सही है। तो आपका तीनों यहाँ ऑप्शन सही हो जाता है, यहाँ ऑप्शन सी बिल्कुल सही है, ठीक है, यहाँ पे ऑप्शन सी सही है। और आज के करंट अफेयर्स के MCQ में हमारे पास इतना ही था। आप लोग जो है सो कमेंट करके बताइए कि आप लोगों को कैसा लग रहा है, और अगर आप लोगों को अच्छा लग रहा है तो इस सीरीज़ को आगे हम बढ़ाते रहेंगे, ठीक है। और अपना नंबर भी आप अंकित करते रहिए कि आपने कितना इसमें सही किया, कितना गलत किया, ठीक है, ताकि पता लगता रहेगा कि आपकी तैयारी कैसी चल रही है। Thank you.